Hello and welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं 2025 तक China कब्जा लेगा ताइवान को। अब आप बोलोगे क्या ये पॉसिबल है कि हाँ China सही में ताइवान को कब्जा लेगा? देखो जिस तरीके की सिचुएशन है और जिस तरीके का हमको मिलिट्री पावर देखने को मिल रहा है China का, तो पॉसिबिलिटी ये है कि एक full scale वॉर हमको देखने को मिल सकती है। देखो अभी प्रेजेंट सिचुएशन अगर हम बात करें तो China कभी भी अपने एयरक्राफ्ट इंडो पैसिफिक रीजन में यहाँ पे भेज देता है। अभी रिसेंटली China ने अपने एयरक्राफ्ट जो है डिप्लॉय कर दिए थे ताइवान की तरफ और करीब 56 एयरक्राफ्ट को जो है डिप्लॉय कर दिया गया था। इसमें 12 बॉम्बर्स भी थे और ये बॉम्बर्स न्यूक्लियर कैपेबल थे और इस पे मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाया था। जंग का आगाज, China sent 56 fighter jets toward Taiwan. तो China ने अपने 56 फाइटर जेट जो है वो भेजे थे ताइवान की तरफ और आप में से बहुत सारे लोगों ने इस वीडियो को देखा था। और अब आप यहाँ पे बोल सकते हो कि हाँ होगी कुछ मीडिया रिपोर्ट जो यहाँ पे ये बता रही हैं कि 2025 तक ताइवान को China कब्जा लेगा। और मैं आपको बता दूं कि ये जो ताइवान को कब्जाने की बात है ये कोई मीडिया रिपोर्ट्स यहाँ पे नहीं कह रही है। इनफैक्ट ये बात की गई है ताइवान की parliament में। ये ताइवान न्यूज का आर्टिकल है, China plans to take Taiwan by 2025, Okinawa by 2045। और ये फॉर्मर जो जापान एयरफोर्स कमांडर है उन्होंने भी यहाँ पे ये स्टेटमेंट दी है कि China जो है कब्जा लेगा ताइवान को। और यही नहीं, मैं आपको हिंदुस्तान टाइम्स का भी आर्टिकल दिखाता हूं। यह आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स का है। Taiwan says China could launch full scale invasion by 2025। तो China की जो सरकार है वो यहाँ पे खुद ये चीज बोल रही है कि China हम पे कभी भी चढ़ाई कर सकता है, China कभी भी कब्जा सकता है ताइवान को। और बिल्कुल जो पहले का वीडियो था उस पर भी मैंने आपको बताया था कि हो सकता है कि हमको बाद में पता चले कि China ने जो है ताइवान को कब्जा लिया है, क्योंकि China से कोई भी न्यूज जो है यहाँ पे बाहर नहीं आती। अब आप यहाँ पे बोलोगे कि हाल ही में यूएसए ने भी यहाँ पे स्टेटमेंट दी थी। यूएसए ने यहाँ पे ये कहा था कि हम China को जो है क्रिटिसाइज करते हैं। देखो हमेशा से ही जो अमेरिका है ना यही चीज करते आया है। जो सिंपली अमेरिका यहाँ पे यही कहता है कि हम इसकी निंदा करते हैं और China को ऐसा नहीं करना चाहिए, ताइवान एक छोटा सा देश है, उसको कब्जा के जो है किसी को क्या मिलेगा। और आज के समय ताइवान जो है पूरे तरीके से यूएसए पे डिपेंड है, क्योंकि यूएसए मेन सप्लायर है एम्यूनेशंस का। तो एक्चुअल में क्या सिचुएशन है डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को। उसके पहले just go to Google Play Store, download MM Academy app. आपको क्या करना है, एमएम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपके यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। तो एक बार मैप में देख लेते हैं, ये है China और ये है ताइवान। देखो दुनिया में बहुत सारे देश ऐसे हैं जो ताइवान को एक कंट्री नहीं मानते, ठीक है, मतलब ये नहीं मानते कि ताइवान कोई देश है। इनफैक्ट इंडिया के अगर कंटेक्स्ट में देखोगे तो इंडिया भी ये नहीं मानता कि ताइवान जो है एक देश है। और China और ताइवान दोनों ही एक दूसरे को ब्लेम करते हैं। China कहता है कि ताइवान जो है China का है और ताइवान कहता है जो China है वो ताइवान को बिलोंग करता है। अब ऐसा क्यों है? तो इसके पीछे जो है एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है जो कम्युनिस्ट पार्टी और नेशनलिस्ट पार्टी जो है उनके बीच की है, तो मैं उस पर नहीं जाऊंगा। और रिसेंटली हमने देखा था कि China ने करीब डेढ़ सौ एयरक्राफ्ट जो है यहाँ पे भेजे थे, जो एयर डिफेंस जोन है ताइवान का, उस पे यहाँ पे एंटर कर गए थे। और ताइवान ने यहाँ पे ये कहा कि China कंटिन्यूअसली हमको हैरेस कर रहा है और ताइवान का कहना है कि दिन बर दिन जिस तरीके से China का जो एग्रेशन है वो बढ़ता जा रहा है, पिछले कुछ सालों में China जो है अपनी मिलिट्री को डिप्लॉय कर देता है ताइवान की तरफ, इसके अलावा अपने जो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उनको यहाँ पे भेज देता है, अपने जेट्स यहाँ पे भेज देता है। और इसको लेके ताइवान काफी कंसर्न है। ताइवान यहाँ पे ये सोच रहा है कि Beijing कभी भी हम पे चढ़ाई कर सकता है और बिल्कुल full scale invasion हो जाएगा 2025 तक, ये बात कही गई है ताइवान की parliament में। और इसी को लेके ताइवान के जो defence minister है उन्होंने यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर भी दिया। उन्होंने यहाँ पे ये कहा कि आज के समय मिलिट्री टेंशन जो है China और ताइवान के बीच में हमको वर्स देखने को मिल रही है। अगर हम पिछले 40 सालों का इतिहास देखते हैं तो ऐसी सिचुएशन जो है हमको देखने को नहीं मिली, लेकिन आज के समय अगर आप देखोगे तो ताइवान भी अच्छा कैपेबल देश है। हाँ, China के कंपैरिजन में जो है इतना कैपेबल नहीं है, लेकिन फिर भी मान लो China जो है यहाँ पे चार बम ड्रॉप करेगा तो बिल्कुल ताइवान भी दो बम तो ड्रॉप करेगा ही। और किसी भी देश के लिए वॉर स्टार्ट करना इतना आसान नहीं होता, बहुत सारी चीज जो है यहाँ पे कंसीडर करनी पड़ती है। तो ठीक है, मतलब 2025 तक हम ये मान के चलते हैं कि China जो है ताइवान को कब्जा लेगा, लेकिन अमेरिका का यहाँ पे क्या स्टेटमेंट है, यूएसए यहाँ पे क्या बोल रहा है, देखो सिंपली, देखो पहली बात तो आपको ये समझना होगा कि ताइवान का मेन मिलिट्री सप्लायर है अमेरिका। इन्होंने यहाँ पे ये कहा कि हम जो है ताइवान के साथ हैं और यहाँ पे उन्होंने क्रिटिसाइज किया है China को, जैसे कि हर बार वो करते हैं। इनफैक्ट फिलीपींस और जापान में आपको अमेरिका की जो मिलिट्री है वो डिप्लॉय देखने को मिलेगी, उनके फाइटर जेट्स यहाँ पे डिप्लॉय मिलेंगे। तो अगर अमेरिका ताइवान से सही दोस्ती निभाना चाहता है तो शायद अपने जेट्स को जो है यहाँ पे डिप्लॉय कर सकता है। और जब अमेरिका ने यहाँ पे ये स्टेटमेंट दी कि China को जो है ऐसा नहीं करना चाहिए, हम जो है China को यहाँ पे क्रिटिसाइज करते हैं, तो China ने यहाँ पे अमेरिका को ये कहा कि आप तो खुद यहाँ पे ताइवान को सपोर्ट कर रहे हो क्योंकि आपकी जो है यहाँ पे आर्म सेल बढ़ रही है। इसके अलावा आप अपने वॉरशिप जो है खुद यहाँ पे ताइवान की तरफ भेज देते हो, जिससे जो China और यूएस के बीच का टेंशन है वो और बढ़ जाए, जिससे आपके जो आर्म्स हैं उनकी यहाँ पे सेल बढ़े। तो now at last मैं आपसे यहाँ पे पूछना चाहूंगा कि आपको क्या लगता है, क्या सीरियसली किसी भी देश को कब्जाना इतना आसान है? क्या 2025 तक China सच में ताइवान को कब्जा लेगा? अपने ओपिनियन कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।